बीजेपी से इस बार सांसत बनी बॉलिवुड एक्टरेस कंगना रनावत को चंदिगर एरपोर्ट पर थपड मारने का वाखिया पेश आया है ये हासा क्यों पेश आया थपड किसने और क्यों मारा और इस पर कंगना रनावत ने क्या कहा पूरी डेटल आप इस वीडियो में जान सकते हैं दरसल अस दोपहर कंगना चंदिगर एरपोर्ट से दहली के लिए रवाना हो रही थी और चेकिंग के दोरान CISF की महीला जवान ने कंगना को थपड मार दिया है थपर मारने वाली महीला जवान का नाम कुलविंदर कौर हर पिछले 15 सालों से आप तक इस महीला का कोई गलत रिकौर्ड नहीं है पर थपड मारने की वज़ा बताते हैं महीला जवान ने जो कहा इससे साफ जाहिर होता है कि कंगना के पुराने किसानों के खिलाफ दिये गए बयान से नाराज थी महीला जवान ने कहा किसान अंदोलन के दोरान इनकी मा भी उस अंदोलन में शामिल थी तब कंगना ने इनकी माग के अलावा दीगर महिलाओं को 100-100 रुपया लेकर अंदोलन में आने वाली ओरतें कहा था आपको भी याद होगा उस वक्त कंगना के बयान के खिलाब खूब जमकर कॉंट्रोवर्सी क्रेट हुई थी चंदिकर आएरपोर्ट पर हुए इस हासे के बाद कंगना नौट ने वीडियो बयान जारी कर कहा इनको थपन मारने वाली महिला किसान अंदोलन की सपोर्टर है और पंजाब में आतंगवाद बढ़ रहा है फिलहाल थपन मारने वाली महिला जवान के खिलाब अपायर दर्च कर हिरासत में लिया गया है और इस मामले की बारीकी से जान चल रही है नमस्ते दोस्तों मुझे बहुत जादा फोन कॉल्स आ रहे हैं मीडिया के भी और मेरे शुपचंतों के भी सबसे पहले तो I am safe I am perfectly fine आज चंडिगर एरपोर्ट पे जो हाथसा हुआ वो security check के साथ में हुआ वहाँ पे मैं security check करके जैसे ही निकली तो दूसरे cabin में जो महिना थी जो सुरक्षा करमचारी थी CISF की उन्होंने मेरे उनके पास या उनको cross करने का इंतजार किया और साइट से आकर मुझे मेरे face पे hit किया और गालियन देने लगिया और जब मैंने उनको पूछा के उनोने ऐसा क्यू किया तो उन्होंने कहा के वो फार्मर्स पटेस्ट को जो है वो support करती है और I am safe but my concern is के जो आतंकवाद और उग्रवाद पंजाब में बढ़ रहा है how do we handle that thank you